नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, दुरुस्त होंगे और मजे में होंगे। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि आई नाम वाले जातक और T Naam Wale जातक अगर शादी करते हैं, किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं, तो इन दोनों के बीच में जो संबंध बनेगा वो संबंध कैसा रहेगा। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको सुनना चाहिए, क्योंकि यह जो वीडियो है वो I Name Wale जातक और T Naam Wale जातक इन दोनों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण और उपयोगी है। लेकिन सबसे पहले आपको एक काम करना है, और काम क्या करना है कि आपको वीडियो को लाइक कर देना है, साथ में ASTRO MANDIR को आपको सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है और उसके बाद वीडियो को सुनना है, क्योंकि बाकी का जो काम है वो काम अब मेरा है। दोस्तों, I Name Wale जातक और T Naam Wale जातक अगर किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं तो इन दोनों के बीच में जो संबंध बनता है वो संबंध बहुत मजबूत होता है, बहुत आकर्षक होता है, क्योंकि इस नाम के जो दोनों जातक हैं वो अपने आपसी जीवन में एक दूसरे का सम्मान बहुत ज्यादा करते हैं, एक दूसरे का आदर करते हैं और हमेशा अपने जीवन में एक दूसरे की बातों को बहुत ज्यादा सम्मान देते हैं। और इस कारण से क्या होता है कि इस नाम के दोनों जातक अपने आपसी जीवन में एक दूसरे के प्रति बहुत ज्यादा आकर्षित होते हैं। इन दोनों के मन में एक दूसरे के लिए बहुत ज्यादा आकर्षण होता है और इस कारण से संबंध मजबूत होता है। वैसे अगर I नाम वालों की बात करें तो I नाम वाले जो भी लोग होते हैं वो बहुत शांत होते हैं, बहुत धैर्यवान होते हैं और हमेशा अपने जीवन में T Naam Wale Logo का समर्थन बहुत ज्यादा करते हैं। लेकिन अगर T नाम वालों की बात करें तो T नाम वाले जो भी जातक होते हैं वो बहुत उत्साही होते हैं, हमेशा अपने जीवन में स्नेही होते हैं। इसके अलावा बहुत ज्यादा वफादार और असहिष्णु होते हैं, यानी कि कभी भी अपने जीवन में अपने जीवन साथी को धोखा नहीं देते हैं और इस कारण से अनुकूलता बहुत ज्यादा होती है।
दोस्तों, i Name Wale जातक और T Naam Wale जातक, इन दोनों के बारे में लगभग सारी बातें हमने जान ली। और सारी बातें जानने के बाद अगर आपके दाम्पत्य जीवन या आपके प्रेम जीवन की बात करें तो आप दोनों के बीच में जो संबंध बनेगा वो संबंध बहुत मजबूत होगा, बहुत आकर्षक होगा। तो आप शादी करें, शादी करने में कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो मुझे उम्मीद है सारी बातें आपके माइंड में आ चुकी होगी और मुझे उम्मीद ये भी है कि आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा, साथ में ASTRO MANDIR को आपने सब्सक्राइब भी कर दिया होगा। और वीडियो के बारे में आपका जो भी विचार हो तो अपने विचार को आप नीचे कमेंट कर दें ताकि मुझे पता चल सके कि वीडियो आपको कैसी लगी। इसके अलावा वीडियो आप हर जगह शेयर भी कर दें ताकि आपके संपर्क में जो बाकी लोग हों वो वीडियो को देखें, वीडियो को सुनें और अपने दाम्पत्य जीवन या अपने प्रेम जीवन के बारे में सारी बातें पता कर सकें।